Hey guys, welcome to another theory of computation tutorial. आज हम एक NFA को उसके इक्विवेलेंट DFA में कैसे कन्वर्ट करते हैं उसका एक example सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हमें एक ट्रांजिशन टेबल दिया गया है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, और इसके अंदर हमें जो भी इनपुट है उस हिसाब से जो आउटपुट आ रहा है वो हमें यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन इसको हम कन्वर्ट करते हैं टू इट्स NFA डायग्राम, तो क्या होगा, हमें समझने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग स्टेट ए है, अगर उसके अंदर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ए कॉमा बी में, ठीक है। तो ए कॉमा बी में अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं, और इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट ए में, ठीक है। तो ये हो गया अपना स्टेट ए। नेक्स्ट आती है अपनी स्टेट बी। तो स्टेट बी में क्या हो रहा है, अगर इनपुट जीरो और वन मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट सी में, तो इनपुट जीरो और वन से हम जा रहे हैं स्टेट सी में। स्टेट सी में क्या हो रहा है, अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट डी में, ठीक है। और स्टेट डी में क्या हो रहा है, अगर इनपुट जीरो और वन आ रहा है तो हम पहुंच रहे हैं स्टेट डी में, ठीक है। तो ये हो गया अपना NFA का डायग्राम। लेकिन अभी हमें इसे कन्वर्ट करना है टू इट्स इक्विवेलेंट DFA, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अपना जो DFA का ट्रांजिशन टेबल है वो पहले कंस्ट्रक्ट करेंगे और उसके बाद DFA का डायग्राम ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो ये डायग्राम से हम समझ सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पे हर स्टेट से ट्रांजिशन कैसा है वो समझ सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, अपना DFA का ट्रांजिशन टेबल पहले ड्रॉ करते हैं इस डायग्राम की मदद से, ठीक है। तो स्टार्टिंग स्टेट ए आ जाएगी अपनी। स्टार्टिंग स्टेट ए में क्या हो रहा है, यहाँ पे अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम कहाँ पे जा रहे हैं, ए में भी जा रहे हैं और बी में जा रहे हैं। तो NFA के अंदर तो हम अलग अलग स्टेट्स में जा सकते हैं, लेकिन DFA के अंदर एक ही स्टेट में जाना है अगर एक इनपुट है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे इनपुट जीरो आ रहा है तो हमें क्या करना है, ये ए कॉमा बी को कंबाइन करके एक नई स्टेट बनानी है, उसका नाम देंगे हम स्टेट ए बी, ठीक है। और इनपुट वन से हम सिर्फ एक ही स्टेट में जा रहे हैं स्टेट ए में, तो वो हम यहाँ पे वैसे ही कॉपी करेंगे स्टेट ए, ठीक है। तो अभी हमने स्टेट ए देख लिया। अभी यहाँ पे कौन सी नई स्टेट बन गई, यहाँ पे एक नई स्टेट बन गई ए बी। तो ए बी में क्या होगा वो देख लेते हैं। तो लेट्स से ये है अपनी स्टेट ए बी। तो स्टेट ए बी में हमें क्या करना है, जो आउटपुट्स है उनको कंबाइन करना है। जैसे कि अगर इनपुट जीरो मिल रहा है तो हमें A comma B comma C इन तीनों को कंबाइन करके एक नई स्टेट बनानी है, उसका नाम है स्टेट ए बी सी, ठीक है। तो अगर इनपुट जीरो मिल रहा है स्टेट ए बी में तो हम पहुंच रहे हैं स्टेट ए बी सी, यानी कि एक नई स्टेट में, ठीक है। और इनपुट वन में क्या हो रहा है, अगर इनपुट वन मिल रहा है आपको यहाँ पे स्टेट ए बी में, तो हम इन दोनों को कंबाइन करेंगे ए कॉमा सी को, और एक नई स्टेट बन जाएगी स्टेट ए सी, ठीक है। तो अभी हमने स्टेट ए देख लिया, स्टेट ए बी देख लिया, ठीक है। नेक्स्ट नई स्टेट बन गई है स्टेट ए बी सी। तो स्टेट ए बी सी में क्या होगा वो देख लेते हैं। तो ये अपनी स्टेट ए बी सी। तो हमें क्या करना है, सेम यहाँ पे आउटपुट्स की जो स्टेट्स है उनको कंबाइन करना है। तो अगर इनपुट जीरो मिल रहा है यहाँ पे तो A comma B comma C comma D इन चारों को कंबाइन करके एक नई स्टेट बनेगी ए बी सी डी, ठीक है। और अगर इनपुट वन मिल रहा है तो ये यहाँ पे जो स्टेट्स है यानी कि ए कॉमा सी और इनपुट वन पे स्टेट सी से हम कहीं पे नहीं जा रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तो सिर्फ एक नई स्टेट बनेगी स्टेट ए सी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्टेट ए सी, ठीक है। तो अभी हमने ए देख लिया, ए बी देख लिया, ए बी सी भी देख लिया, नई स्टेट बन गई थी यहाँ पे ए सी। तो अभी ए सी में क्या होगा वो देख लेते हैं, स्टेट ए सी। तो हमें क्या करना है, सेम चीज़ है, इन आउटपुट स्टेट्स को कंबाइन करना है A comma B comma D. तो यहाँ पे एक नई स्टेट बन जाएगी ए बी डी, ओके। और यहाँ पे इनपुट वन से हम यहाँ पे ए और सी की जो आउटपुट स्टेट है जो कुछ नहीं है तो सिर्फ ए आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो हमने ए को कवर कर लिया, ए बी कवर कर लिया, ए बी सी कवर कर लिया, बराबर। A B C D cover नहीं किया अभी तक, ठीक है, ए सी कवर हो गया। अभी ए बी सी डी को देखते हैं।
तो ए बी सी डी में क्या हो जाएगा कि अगर इनपुट ज़ीरो मिल रहा है तो ये जो सभी स्टेट्स है यहाँ पे A comma B comma C comma D comma D इनको कंबाइन करके एक स्टेट बनेगी ए बी सी डी तो डी यहाँ पे रिपीट हो रहा है, इसके लिए हम डी को सिर्फ एक ही बार लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक नई स्टेट बन जाएगी A B C D, okay. और इनपुट वन से हम यहाँ पे कंबाइन करेंगे ए सी और डी को, एक नई स्टेट बन जाएगी ए सी डी, ठीक है। तो अभी हमने कवर कर लिया स्टेट ए को, ए बी को, ए बी सी को, ए सी को और ए बी सी डी को। अभी नई स्टेट है यहाँ पे ए बी डी। तो ए बी डी में क्या होगा वो देखते हैं। ए बी डी में क्या हो रहा है, इन तीनों को कंबाइन करना है, ए बी और डी को, ठीक है। तो इनको कंबाइन करने के बाद हमें क्या मिल रहा है इनपुट जीरो के बाद ए बी सी और डी को, इनको कंबाइन करके हमें मिलेगा ए बी सी डी, ठीक है। और यहाँ पे इनपुट वन से हम कंबाइन करेंगे ए बी डी को, तो यहाँ पे हो जाएगा ए सी डी, यानी कि आउटपुट स्टेट्स को कंबाइन कर रहे हैं हम ए सी और डी, तो यहाँ पे मिलेगा हमें ए सी डी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया ए बी डी को, और ए बी सी डी भी हमने ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, लेकिन अभी ए सी डी बाकी है, ठीक है। तो हम देखते हैं ए सी डी। ए सी डी में क्या हो रहा है, अगर इनपुट जीरो मिल रहा है तो हम कंबाइन करेंगे इन ए बी को, बाद में डी को, और यहाँ पे फिर से डी आ रहा है, तो नई स्टेट बन जाएगी A B D, A B D, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, A C D, sorry A C D है ना, बराबर ए, हाँ, तो यहाँ पे ए आएगा, यहाँ पे कुछ नहीं है, और बाद में डी आ रहा है, तो यहाँ पे आ जाएगा ए डी, ठीक है। तो ए डी में क्या हो रहा है, ए डी एक नई स्टेट बन गई, अभी हमने बाकी सब स्टेट्स तो कवर कर लिए, लेकिन ए डी एक नई स्टेट बन गई। तो ए डी में क्या हो रहा है, हमें कंबाइन करना है ए कॉमा बी कॉमा डी को, ठीक है। इनपुट जीरो पे हमें मिलेगा ए बी डी और इनपुट वन से हमें मिलेगा ए एंड डी, ठीक है। तो ये हो गया अपना डी एफ ए का ट्रांजिशन टेबल। तो अब इस ट्रांजिशन टेबल की मदद से हम अपना जो डी एफ ए उसे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये अपनी स्टार्टिंग स्टेट ए, इनपुट यहाँ पे अगर जीरो मिलता तो हम जा रहे हैं स्टेट ए बी में, बराबर, और इनपुट वन आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ए में, ओके। नेक्स्ट नेक्स्ट आ रही है अपनी स्टेट ए बी। तो स्टेट ए बी में क्या हो रहा है, हम हर स्टेट के लिए एक अलग अलग कलर यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यूज़ करते हैं लेट्स यूज़ ग्रीन। अगर स्टेट ए बी में अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ए बी सी में, ए बी सी, ठीक है। और इनपुट वन आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ए सी में, ए सी, ठीक है। नेक्स्ट अपनी आ रही स्टेट ए बी सी। तो ए बी सी के लिए हम let's use colour blue, okay. तो ए बी सी में क्या हो रहा है, अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ए बी सी डी में, A B C D, ठीक है। यहाँ पे आएगा डबल सर्कल क्योंकि A B C D final state है, बराबर। और इनपुट वन से हमें जा रहा है यहाँ पे स्टेट ए सी में। ओके, नेक्स्ट आ रही है अपनी स्टेट ए सी। तो स्टेट ए सी में क्या हो रहा है वो देखते हैं। आ, इसके लिए यूज़ करते हैं येलो। ओके, स्टेट ए सी में अगर हमें इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ए बी डी में, ए बी डी, ठीक है। और ए बी डी भी डबल सर्कल क्योंकि ये भी एक फाइनल स्टेट है, ठीक है। और इनपुट वन से जा रहे हैं हम स्टेट ए में, तो इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट ए में। ओके, अभी हमने स्टेट ए सी को कवर कर लिया, अभी ए बी सी डी का देखते हैं, ठीक है। तो इसके लिए यूज़ करते हैं, लेट्स से कौन सा यूज़ कर लेंगे, पर्पल, ऑलराइट, ठीक है। तो ए बी सी डी में क्या हो रहा है, अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम कहाँ पे जा रहे हैं, स्टेट ए बी सी डी में जा रहे हैं, बराबर। इनपुट जीरो, हम स्टेट ए बी सी डी में जा रहे हैं, और इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट ए सी डी। तो एक नई स्टेट बनानी पड़ेगी, double circle A C D, input one, ठीक है। तो हमने A B C D cover कर लिया, अभी ए बी डी को देखते हैं। ए बी डी में क्या होगा, आ, कौन सा कलर यूज़ करेंगे, लेट्स यूज़ रेड, ठीक है। तो ए बी डी में अगर हमें इनपुट जीरो मिल रहा है तो हम पहुंच रहे हैं स्टेट ए बी सी डी में, बराबर। और इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट ए सी डी में, करेक्ट। तो ए बी डी भी हो गया। नेक्स्ट आ रहा है ए सी डी। ए सी में अगर हमें इनपुट जीरो मिल रहा है तो हम पहुंच रहे हैं स्टेट ए बी डी में। तो इसके लिए कौन सा कलर यूज़ करते हैं, लेट्स यूज़ ग्रीन, ठीक है। अगर ए सी डी में इनपुट जीरो आ रहा है तो हम पहुंच रहे हैं स्टेट ए बी डी, और इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट ए डी में। तो नई एक स्टेट बनानी पड़ेगी, state A D, double circle A D, ठीक है। और स्टेट ए डी में क्या हो रहा है, सेम इनपुट जीरो से हम जा रहे हैं स्टेट ए बी डी में। इसके लिए कोई दूसरा कलर यूज़ कर लेते हैं वापस से, आ, कौन सा करेंगे, let's use yellow again. Okay, तो अगर स्टेट ए डी में इनपुट जीरो आ रहा है तो हम पहुंच रहे हैं स्टेट ए बी डी में, बराबर। और स्टेट इनपुट वन आ रहा है तो हम पहुंच रहे हैं स्टेट ए डी में, स्टेट ए डी, ठीक है। तो ये हो गया अपना equivalent D F A for this N F A. I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So that's it for today guys, thank you very much.